Hello student, Chawda sir lecture के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। कक्षा बारहवीं विषय जीव विज्ञान प्रश्न बैंक 2021-22 के अध्याय एक का एक वीडियो हम आप लोगों को दे चुके थे। अध्याय एक का सेकंड वीडियो हम आपको इसमें लेके आए हैं। अन्य बचे हुए प्रश्न उत्तर जो तीन नंबर वाले हैं प्रश्न बैंक के, वो लेके आए हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं हम प्रश्न बैंक के आगे के उत्तरों की, और एक एक करके मैं उत्तर आप लोगों को बताता हूं। प्रश्न नंबर पहला देखते हैं। पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न है अलैंगिक चल बीजाणु मतलब जू स्पोर तथा युग्मनज में क्या अंतर है। तो तीन नंबर के क्वेश्चन के हिसाब से तीन पॉइंट भी आप लिखेंगे तो चल जाएगा, अगर चार अंक का है तो चार पॉइंट लिखना है, मैं चार दे दिए यहाँ पे, ठीक है। अलैंगिक चल बीजाणु और युग्मनज में अंतर बताना है। तो जूस्पोर अलैंगिक जनन से संबंधित होता है, जबकि यह लैंगिक जनन से संबंधित होता है। निर, का निर्माण चल बीजाणु धानी के अंदर होता है। यह नर और मादा युग्मन के संलयन से होता है। यह प्रायः अगुणित होते हैं, यह हमेशा द्विगुणित हो जाते हैं और इनके नाम के अनुरूप यह चल होते हैं, जबकि ये क्या होते हैं, अचल होते हैं। तो आप इसको पूरा नोट कर लीजिए। तो ये पहला प्रश्न हमारा हो जाएगा। बात करते हैं प्रश्न नंबर दूसरे की। प्रश्न नंबर दूसरा है अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन में अंतर। तो अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन में अंतर है। यह प्रजनन में केवल एक प्राणी या जन्म जनक भाग लेते हैं, यहाँ पे नर और मादा दोनों भाग लेते हैं। युग्मकों का निर्माण नहीं होता है, यहाँ पे नर शुक्राणु और मादा अंडाणु का निर्माण होता है। युग्मक संलयन मतलब निषेचन नहीं होता है, इनमें निषेचन होता है। और इस प्रजनन में केवल समसूत्री विभाजन होता है, जबकि यहाँ अर्धसूत्री और समसूत्री दोनों विभाजन होते हैं। तो ये चारों पॉइंट आप लोग लाइन से नोट कर सकते हैं। प्रश्न से दिखा देता हूं मैं आप लोगों को। पहले दो पॉइंट नोट कर लीजिए आप लोग और फिर अगले दो नोट कर लीजिए। बात करते हैं प्रश्न नंबर तीन की। क्लोन क्या है, यह दूसरी संतति से कैसे भिन्न है? तो जो क्लोन होता है वो अलैंगिक जनन द्वारा उत्पन्न हुई संतति आकारिकी व अनुवांशिकी रूप में एकमात्र जनक के समान होती है, अतः इन्हें क्लोन कहते हैं। मतलब पहले वाली प्रजाति के जो, उनकी पुरानी पीढ़ी होती है उनके समान होती है, इसलिए इनको क्या कहते हैं, क्लोन कहते हैं। तो ये हो गया प्रश्न नंबर तीसरा। बात करते हैं प्रश्न नंबर चौथे की।
प्रश्न नंबर चौथा है, जीवों में जनन क्यों आवश्यक है? जीवों में जनन क्यों आवश्यक है? तो जीवों में जनन अनिवार्य है क्योंकि देखो दो बातें होती है। एक तो अगर जीवों में जनन होगा तो अगर पुरानी पीढ़ी मर भी जाएगी तो उनके वंशज के रूप में अगली पीढ़ी रह सकेगी। और दूसरा जनन द्वारा उत्पन्न विभिन्नताएँ जीवन को बदलने, पर्यावरण के अनुकूलशीलता प्रदान करती है। तो ये जीवन को बदल, बदलते हुए पर्यावरण को अनुकूलशीलता प्रदान करती है, इसलिए जीवों में जनन आवश्यक है। इसके बाद देखते हैं प्रश्न नंबर पांचवा। प्रश्न नंबर पाँच है, कौन सा निषेचन अधिक प्रगत है, बाह्य निषेचन या आंतरिक निषेचन? तो देखिए, लैंगिक जनन को अलैंगिक जनन की अपेक्षा अच्छा माना जाता है। मतलब जो लैंगिक जनन होता है उसके मुकाबले अलैंगिक, लैंगिक जनन को अच्छा माना जाता है किसके मुकाबले? अलैंगिक जनन के मुकाबले। लैंगिक जनन अनुवांशिकताएँ विभिन्नताओं को जन्म देता है, अनुवांशिक विभिन्नताओं को जन्म देता है। यह विभिन्नताओं अर्धसूत्री विभाजन, युग्मकों के संयोगिक संलयन आदि से उत्पन्न होती है तथा जीवों को बदलने, पर्यावरण में अनुकूलशीलता प्रदान करती है। सेकेंड पॉइंट है, अनुवांशिक पुनर्संयोजन जीवों के ओज व जीवंतता में वृद्धि करता है और विभिन्नताएँ प्राकृतिक वर्ण हेतु आवश्यक कारक होती है, अतः लैंगिक जनन जैव विकास का आधार है। ठीक है, तो आंतरिक निषेचन जो है वो अधिक प्रगत माना गया है। प्रश्न नंबर छह देखते हैं। यदि आलू का कंद भूमिगत है फिर भी इसे तना माना जाता है क्यों? आलू का कंद भूमिगत तना है जो प्रतिकूल दशाओं में रूपांतरित भूमिगत होने, सॉरी, भूमिगत तने के वायुवीय भाग सूखकर नष्ट हो जाते हैं, परंतु दशाओं में के आने पर रूपांतरित भूमिगत तने जैसे आलू कंद आंखों या पर्त आदि के क्षेत्र में कलिकाओं से वायुवीय प्ररोह उत्पन्न होती है। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर सात। ब्रायोफाइटा में वर्धित जनन किस प्रकार होता है? पूरी डिटेल बता रखी हमने। ब्रायोफाइटा प्रथम स्थानीय पादप है, इसे पादप जगत का उभयचर भी कहा जाता है। इसमें लैंगिक जनन के लिए जल पर निर्भर होते हैं। ये नम छायादार पुरानी दीवारों पर पाए जाते हैं तथा अलैंगिक जनन कायिक जनन विखंडन द्वारा होता है।
और उसका लैंगिक जनन किस टाइप से होता है उसकी भी पूरी डिटेल हमने इसी क्वेश्चन में दे रखी है। तो ये हमारे सात क्वेश्चन कंप्लीट हुए और इसी के साथ आपका जो अध्याय एक का पार्ट एक और पार्ट दो दोनों पूरे हुए, मतलब जीवों में जनन हमारा कंप्लीट हुआ। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। और विशेष रूप से आप किस गांव से और जिले से हैं वो हमारे कमेंट में जरूर बताएं कि आप कौन से गांव और जिले से हमारा वीडियो देख रहे हैं। जरूर आपके कमेंट में ये जरूर बताएं हमारे लिए, ठीक है। आने वाले का वीडियो का इंतजार कीजिए, तब तक के लिए धन्यवाद।